स्वागत है ओडिशा के प्राचीन और पवित्र मंदिरों में से एक कंटिलो नील माधव मंदिर की यात्रा में यह पवित्र स्थल भगवान विश्णु के अवतार नील माधव को समर्पित है और इसके साथ जुड़ी अंगिनत पौरानिक कहानिया इसे एक अद्वितिय तीर्थ स्थल बनाती है कंटिलो नील माधव मंदिर ओडिशा के नयागढ़ जिले में स्थित है और महानदी के किनारे स्थित पहाड़ी पर विराजमान है ये मंदिर न केवल आध्यात्मिक द्रिश्टी से महत्वपूर्ण है बलकि इसकी प्राकृतिक सुंदर्ता भी भक्तों और पर्यटकों को मंत्रमुग्द कर देती है मंदिर की मान्यता के अनुसार भगवान नील माधव की मूर्ती सबसे पहले राजा इंद्रद्युम्न द्वारा देखी गई थी माना जाता है कि यहीं से पुरी के प्रसिद्ध भगवान जगननात की कथा शुरू होती है क्योंकि नील माधव के रूप में ही भगवान जगननात की मूर्ती की उत्पत्ती हुई थी मंदिर की स्थापत्य शैली ओडिशा की पारंपरिक कलिंग शैली में निर्मित है जिसमें पत्थरों पर बारीक नकाशी की गई है इस मंदिर में भगवान नील माधव की विशेश पूजा अर्चना होती है और यहां हर दिन सैकणों भक्त दर्शन के लिए आते हैं यहां मनाया जाने वाला सबसे बड़ा उत्सव कार्तिक पूर्णिमा और माघ मेला है जब हजारों की संख्या में भक्त यहां भगवान नील माधव का आशीरवाद प्राप्त करने आते हैं इस दोरान मंदिर का वातावरण भक्तिमाय और उल्ला स्पूर्ण होता है मंदिर से जुड़ा प्राकृतिक सौंदर्य भी एक प्रमुक आकर्शन पहाड़ियों से घिरा यह मंदिर और पास से बहती महानदी इसे एक आदर्ष तीर्थ स्थल और परियटक आकर्शन बनाते हैं यहां आने वाले भक्त न केवल भगवान नील माधव के दर्षन का आनन्द लेते हैं बलकि प्रकृति की गोद में शान्ति का अनुभव भी करते हैं कंटिलो नील माधव मंदिर आध्यात्मिक्ता इतिहास और प्रकृति का अध्भुत संगम हैं यदि आप ओडिशा की यात्रा पर हैं तो इस मंदिर के दर्षन जरूर करें और भुव और भगवान नील माधव का आशिरवाद प्राप्त करें धन्यवाद यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें साथ ही हमें कमेंट में बताएं कि आप अगली बार कौन सा स्थान देखना चाहेंगे